नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पूजा मिश्रा और आप देख रहे हैं Jansatya News. पश्चिम बंगाल में BJP और टीएमसी के बीच सियासी घमासान जारी है। पहले BJP ने टीएमसी में तोड़फोड़ की, अब बारी ममता की थी। ममता ने BJP में ऐसा सर्जिकल स्ट्राइक किया कि नौबत तलाक पर पहुंच गई है। इसी पर देखें हमारी एक खास रिपोर्ट।
पश्चिम बंगाल में बीजेपी टीएमसी में तोड़फोड़। पहले BJP ने ममता की पार्टी में की सेंधमारी, अब BJP खेमे में ममता की सर्जिकल स्ट्राइक। पश्चिम बंगाल की राजनीति परवान चढ़ रही है। पहले टीएमसी में तोड़फोड़ के बाद अब BJP के घर में भी सर्जिकल स्ट्राइक हो गई है। BJP सांसद सौमित्र खान की पत्नी सुजाता मंडल खान टीएमसी में शामिल हो गई हैं।
সুজাতাকে আমরা তৃণমূল কংগ্রেসে যোগদান করালাম। আপনারা জানেন যে উনি।
ममता की इस स्ट्राइक से बंगाल BJP में भूकंप आ गया है। नौबत यहां तक पहुंच गई है कि BJP सांसद सौमित्र खान का परिवार बिखरता दिख रहा है और बात तलाक तक पहुंच गई है। गौरतलब है कि ये वही सौमित्र खान है जो ममता के बासठ विधायकों को अपने संपर्क में बता रहे थे और सरकार गिराने तक की डेडलाइन भी तय कर चुके थे, मगर ममता ने ऐसी सेंधमारी की कि सौमित्र खान अपने घर को ही नहीं बचा पाए। सुजाता के टीएमसी में शामिल होने से सौमित्र नाराज, BJP सांसद देंगे सुजाता को तलाक। सौमित्र पश्चिम बंगाल की बिष्णुपुर लोकसभा सीट से BJP के टिकट पर सांसद हैं। उन्होंने पत्नी के टीएमसी में शामिल होने पर नाराजगी जाहिर करते हुए कहा, मुझसे बातचीत के बगैर ही पत्नी ने ये फैसला लिया। वहीं सुजाता का कहना है कि घर के मामले घर में ही रहने चाहिए। इस दौरान टीएमसी सांसद सौगत राय और प्रवक्ता कुणाल घोष उनके साथ मौजूद रहे। वहीं कोलकाता में टीएमसी की सदस्यता लेते हुए सुजाता ने कहा कि मुझे BJP में कभी सम्मान नहीं मिला।
অ্যাকচুয়ালি সব কিছুর পরে আমরা মানুষ চাই যে একটা যোগ্য সম্মান আর মর্যাদা। তো সেখানে যদি একটা সম্মান এবং মর্যাদার হানি হয় এবং তাও আবার আমরা সর্বোপরি।
अगर बात पॉपुलैरिटी की आए तो ममता बनर्जी का कोई मुकाबला नहीं। पश्चिम बंगाल के BJP अध्यक्ष दिलीप घोष और सौमित्र खान के बीच बीते दिनों कुछ अनबन भी हुई थी। अब सुजाता के टीएमसी में शामिल होने के बाद सौमित्र खान पत्नी सुजाता को तलाक का नोटिस देंगे। पहले BJP ने ममता की पार्टी में सेंधमारी कर बड़े नेताओं को अपने पाले में लिया। अब ममता बनर्जी की BJP में स्ट्राइक से फिलहाल तो यही लग रहा है कि बंगाल में चुनाव से पहले शह और मात का खेल चरम पर है। Bureau report, Jansatya news.
तो चलिए हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। अगर आपको हमारी रिपोर्ट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।